आजकल स्किन का कितना कुछ ध्यान रखते हैं, कितने कुछ स्किन केर रूटीन फॉलो करते हैं, देज स्किन केर रूटीन, नाइट स्किन केर रूटीन हार एक सीजन में स्किन केर रूटीन बदलता ही रहता है, तो मैं आज आप लों के साथ कुछ ऐसे स्किन केर ब्लेंडर श सब्सक्राइबकों मिलते रहें दिन में दो बार फेस्वाश करना प्यूद ही काफिए मतलब वह मौद इनव है हम लोग क्या करते कीफिर करते आपको लगता है कि फ्रेश फिल होता है आइगर बंट प्रेश्व करने के साथ जब भी हम वेतर हो जाते हैं जी आपको छाथ शकि तो इससे क्या हो जाता है तो इसी तरह के से फिली-फिली मिस्तेक की वज़े से हमारे फेस पे मीदबल हो जाती है यह बस आकने पर उन सकिन ताइप वालों के लिए नहीं है हर किसी को यह फॉलो करना है अपने फेस को बार बार टच नहीं करना है time to time scrubbing करना face के लिए बहुती beneficial तो है लेकिन wrong product I mean wrong scrub use करने से आपका skin damage हो जाती है wrong product use करना मतब जो scrub आपके skin को irritation cause करती उसे बिल्कुल भी use नहीं करना है and harsh way में आपको exfoliant नहीं करना है face को especially जो बहुती sensitive होती है and अलग-अलग exfoliant को एक ही time पर use करना भी बहुती damage करती है अमारी skin को अगर अपने skincare routine में अभी तक SPF add नहीं किया तो मैं कहते हैं अभी उटो चलो निकलो और SPF add करना शुरू कर दो मतलब use करना शुरू कर दो skin को over explore करते है तो उसके क्या हो जाते skin damage हो जाती है and suntan हो जाते है तो इससे remove करने के लिए बहुत सारे DIYs use करना पड़ते है वो भी instant result नहीं मलता है तो constantly use करना पड़ता है तब result आपके मिलता है तो इससे अच्छा क्या होगा तो आप पहले से ध्यान रखना शुरू कर दो जब भी आप बहार जाते तो sunscreen use करना शुरू कर दो संग से make-up remove नहीं करने से pimple होती है यह गलती बिलकुल भी नहीं करना है जितना भी आप tired मतलब आपको make-up remove करना है क्या हो जाते है जब भी सोने का time हो जाते है तो हम जल्दी जल्दी सो जाते है कि लगता है कि उत्ते ही हम face wash कर लेंगी वह नहीं यहीं बहुत बड़ी गलती है सोने से पहले अगर अगर अपने make-up apply किया है तो तो सोने से पहले आप प्लीज अच्छी तरीके से remove कर दीजेगा आज के वीडियो में हितना हिता आगाई जो भी मैंने skincare blenders को बताया है आपको बिलकुल avoid करना है और अपने friends और family के साथ भी share करिए ताकि ओ भी avoid कर सके कर दो किया आपको सब्सक्राइब कर दो